Hello everyone, welcome back to my channel craze for study. दोस्तों, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास सिक्स का साइंस lesson 13 हम लोग पढ़ रहे थे। इस चैप्टर का नाम है प्रकाश। हमने पिछले पार्ट में इस चैप्टर को पढ़ लिया था एंड आज के वीडियो में हम इस चैप्टर में दिए गए सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। part 1 के वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड अगर आप लोग इंग्लिश ग्रामर पढ़ना चाहते हैं तो इंग्लिश ग्रामर के लिए मेरे सेकंड चैनल से जुड़ सकते हैं। मेरे सेकंड चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, किसी भी वस्तु को देखने के लिए आवश्यक है। ऑप्शन है प्रकाश, अंधेरा, एक एवं दो दोनों, यानी कि प्रकाश और अंधेरा दोनों, इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर हो जाएगा प्रकाश। किसी भी वस्तु को देखने के लिए हमें प्रकाश की आवश्यकता होती है। प्रकाश गमन करता है सीधी रेखा में, टेढ़ी रेखा में, उल्टी रेखा में या फिर उपयुक्त सभी में। इसका आंसर हो जाएगा सीधी रेखा में। प्रकाश गमन करता है सीधी रेखा में। प्रकाश स्रोत से पहला दर्पण पर पड़ने वाली किरण कहलाती है। ऑप्शन है परावर्तित किरण, आपतित किरण, सीधी रेखा या उल्टी रेखा। इसका आंसर हो जाएगा आपतित किरण। जब किसी अपारदर्शी वस्तु को प्रकाश में रखते हैं तो वस्तु के दूसरी ओर प्रकाश नहीं जा पाता, फलतः वस्तु अपनी तरह की आकृति बनाती है। इसे कहते हैं। ऑप्शन है प्रकाश, छाया, प्रतिछाया या इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर हो जाएगा छाया। नेक्स्ट है, छाया दिखाई दे सकती है। ऑप्शन है दीवार पर, पर्दे पर, जमीन पर या उपयुक्त सभी में। तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी में। सेकंड नंबर का क्वेश्चन है, कोष्टक में दिए गए शब्दों में से सही शब्द चुनकर खाली स्थान को भरिए। पहला क्वेश्चन है, लकड़ी का टुकड़ा डैश है। तो यहाँ पे ऑप्शन है पारदर्शी, अपारदर्शी, पारभासी। तो इनमें से कौन सा होगा? तो यहाँ पे हो जाएगा अपारदर्शी। लकड़ी का टुकड़ा अपारदर्शी है। कांच का टुकड़ा है पारदर्शी, अपारदर्शी या फिर पारभासी। कांच यानी कि शीशा पारदर्शी होता है। दर्पण में डैश बनता है, बिंब या प्रतिबिंब। तो इसका आंसर हो जाएगा प्रतिबिंब। दर्पण में प्रतिबिंब बनता है। प्रकाश डैश रेखा में गमन करता है। तो प्रकाश सीधी या टेढ़ी? यहाँ पे आंसर हो जाएगा सीधी। प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है। किसी वस्तु को देखते हैं डैश के कारण, परावर्तन या फिर पारदर्शिता? तो इसका आंसर हो जाएगा परावर्तन। नेक्स्ट यहाँ पे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया गया है। पहला क्वेश्चन है, पारदर्शी, अपारदर्शी तथा पारभासी वस्तुओं के तीन तीन उदाहरण दें। फोर नंबर का क्वेश्चन है, क्या अंधेरे कमरे में दर्पण के सामने अपना प्रतिबिंब देख सकते हैं? यदि नहीं तो क्यों? फाइव नंबर का क्वेश्चन है, छाया देखकर किन किन वस्तुओं को पहचान सकते हैं? सूची बनाएं। सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, कैसे बताएंगे कि प्रकाश सीधी रेखा में चलता है? अपने साथियों के बीच प्रयोग करके दिखाएं। तो चलिए हम सभी क्वेश्चंस को वन बाय वन सॉल्व करते हैं। थर्ड नंबर का क्वेश्चन था, पारदर्शी, अपारदर्शी तथा पारभासी वस्तुओं के तीन तीन उदाहरण दें। इसका आंसर हो जाएगा, पारदर्शी वस्तुओं के तीन उदाहरण हैं यहाँ पे, साफ पानी, शीशा और वायु, ये सभी पारदर्शी वस्तुएं हैं। अपारदर्शी वस्तुएं जैसे कि दीवार, लकड़ी, कागज। पारभासी वस्तुओं में कौन कौन सा आता है? कपड़ा, तेल लगा कागज, कूड़ा या फिर पॉलीथीन। फोर नंबर का क्वेश्चन है, क्या अंधेरे कमरे में दर्पण के सामने अपना प्रतिबिंब देख सकते हैं? यदि नहीं तो क्यों? इसका आंसर होगा, अंधेरे कमरे में दर्पण के सामने हम अपना प्रतिबिंब नहीं देख सकते हैं, क्योंकि हमें वस्तु प्रकाश का परावर्तन के कारण दिखाई देता है, परंतु अंधेरे में प्रकाश का परावर्तन नहीं होता है, इसलिए हम अंधेरे कमरे में वस्तु को नहीं देख सकते या फिर अंधेरे कमरे में हम दर्पण के सामने अपना प्रतिबिंब नहीं देख सकते। हम लोगों ने पिछले पाठ में पढ़ा था किस प्रकार प्रकाश वस्तुओं को देखने में सहायता करता है। तो इसका आंसर होगा कि प्रकाश स्रोत से निकलने वाली किरणें जब वस्तु पर पड़ती है तो किरणें वस्तुओं से टकराकर हमारी आंखों पर पड़ती है। आंखों में उन वस्तुओं के चित्र बनते हैं जिसे हमारा मस्तिष्क समायोजित कर लेता है तथा उस वस्तु को हम तब देख पाते हैं। तो ऐसा प्रकाश के परावर्तन के कारण हो पाता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये एक वस्तु है और इस पे सूर्य की प्रकाश की किरण पड़ रही है और ये किरण वस्तु से टकराकर आंखों पर पड़ती है और आंखों पर इसका चित्र बनता है, जिसे मस्तिष्क समायोजित करके उसके बाद उस चित्र को दिखाता है। इसी को हम प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छाया देखकर किन किन वस्तुओं को पहचान सकते हैं, सूची बनाइए। इसका आंसर हो जाएगा पेड़, जानवर, मनुष्य, पक्षी, टेबल, गिलास, लालटेन ईटीसी। इसके अलावा भी और बहुत सारी वस्तुओं के नाम आप यहाँ पे लिख सकते हैं। सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, कैसे बताएंगे कि प्रकाश सीधी रेखा में चलता है, अपने साथियों के बीच प्रयोग करके दिखाएं। इस क्वेश्चन का आंसर है क्रियाकलाप एक, चित्र संख्या तेरह दशमलव दो के प्रयोग द्वारा। तो इस चैप्टर में एक क्रियाकलाप है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं तेरह दशमलव दो के चित्र में दिखाया गया है कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करती है। यहाँ पे पाइप के द्वारा मोमबत्ती को देखा जा रहा है। पाइप सीधा है, सीधे पाइप के द्वारा मोमबत्ती को देखा जा रहा है। जब हम पाइप को सीधा करके यानी कि सीधे पाइप के द्वारा हम मोमबत्ती को देखते हैं तो मोमबत्ती हमें अच्छे से दिखाई देती है, लेकिन अगर हम पाइप को टेढ़ा कर देंगे तो मोमबत्ती हमें सही से दिखाई नहीं देगी। तो इसका अर्थ यही है कि प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में ही गमन करती है। गमन करना मतलब होता है कि हमेशा प्रकाश सीधी रेखा में जाती है। तो इस क्रियाकलाप के द्वारा हमें यही समझाया गया है कि प्रकाश हमेशा सीधी रेखा में गमन करती है। इसी क्रियाकलाप के द्वारा आपको समझना है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको इसी क्रियाकलाप से मिलेगा। आपको अपने दोस्तों के साथ यही क्रियाकलाप करना है। एक पाइप लेना है और सामने एक मोमबत्ती रखनी है और उस पाइप की सहायता से आपको मोमबत्ती को देखना है। फिर आपको पाइप को थोड़ा सा टेढ़ा करके उस मोमबत्ती को देखना है। जब आप ऐसा करेंगे तो आप महसूस करेंगे कि आप टेढ़े पाइप के द्वारा मोमबत्ती को नहीं देख सकते। दोस्तों, ये क्वेश्चन इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन था। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट होता है एंड हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे। ये वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।